Chicken white tikka with silky smooth gravy. लग रहा है ना बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल। और टेस्ट ऐसा है कि अगर आप रेस्टोरेंट से भी लेकर आएंगे ना तो वो भी इसके आगे फीका लगेगा और बहुत ही टेस्टी बनता है। एक बार बनाएंगे तो हर कोई इसका कायल हो जाने वाला है। अस्सलाम वालेकुम। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं chicken white tikka with silky smooth gravy. सबसे पहले हम एक पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो 14 से 15 टूटे हुए काजू ले लेंगे और 6 से 7 हरी मिर्च ले लेंगे, या फिर हरी मिर्च टेस्ट के अकॉर्डिंग आप ले सकते हैं। इसका हमें एक स्मूथ पेस्ट बना लेना है। थोड़ा सा पानी डालकर एक स्मूथ पेस्ट बना लेंगे, रख देंगे इसको एक साइड में। अब इधर मैंने तकरीबन 600 ग्राम boneless chicken लिया हुआ है। मैं यहाँ पर ब्रेस्ट के पीसेस यूज़ कर रही हूँ। कोशिश करेगा कि अगर आपको आसानी से दस्तयाब हो रहे हैं तो आप थाई के पीसेस लीजिए और इसको एक से डेढ़ इंच के इस तरह से पीसेस में कट कर लीजिएगा। अब इसमें डाल देंगे एक टीस्पून के करीब काली मिर्च का पाउडर और इसी के साथ हम इसमें डालेंगे एक टीस्पून चाट मसाले का पाउडर और एक टेबल स्पून अदरक का पेस्ट और एक टेबल स्पून इसमें लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। और इसी के साथ इसमें आधा कप जाएगा दही। तो ये गाढ़ा दही है, प्लेन दही है, सादा खट्टा मीठा नहीं है, ये हम इसमें डाल देंगे। अब ये एक टेबल स्पून के करीब नींबू का रस है, ये भी हम इसमें डाल देंगे। अब हमने जो हरी मिर्च और काजू का पेस्ट बनाया था, ये आधा पेस्ट हम इसमें डाल देंगे, आधा बचा लेंगे, बाद में इस्तेमाल करेंगे। तो ये देखिए आधा पेस्ट मैंने बचा लिया है, इसको अभी मैं रख दूँगी एक साइड में, बाद में इस्तेमाल करूँगी। और इन सभी Ingredients को अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और 10-15 मिनट के लिए एटलीस्ट इसको मैरिनेशन के लिए रख देंगे। ज़्यादा टाइम है तो फिर फ्रिज में रख दीजिएगा, जितना ज़्यादा आप मैरिनेट करना चाहें मैरिनेट कर लीजिएगा। मैं अभी सिर्फ 15 मिनट के लिए इसको मैरिनेट कर रही हूँ। Chicken मैरिनेट हो चुका है। अब एक पैन ले लेंगे, इसमें एक टेबल स्पून तेल डाल देंगे और इसी के साथ एक टेबल स्पून के करीब इसमें butter डाल देंगे। और अब हम डाल देंगे इसमें अपना मैरिनेट किया हुआ chicken और हाई फ्लेम पर दो से तीन मिनट के लिए इसको फ्राई कर लेंगे। दो से तीन मिनट के लिए फ्राई करने के बाद हमें इसको कवर कर देना है और इसको ढककर पकाना है। हमें इसमें पानी नहीं डालना है क्योंकि ऑलरेडी इसमें दही हमने यूज़ किया है और जो chicken है ये सब अपना पानी छोड़ते हैं, तो पानी नहीं डालेंगे। लो फ्लेम पर इसको 12 से 15 मिनट के लिए कुक करेंगे क्योंकि ये boneless chicken है, छोटे छोटे पीसेस हैं, तो 12 से 15 मिनट में आसानी से गल जाएंगे। मैं यहाँ पर बोनलेस यूज़ कर रही हूँ। अगर आपके पास बोनलेस अवेलेबल नहीं है तो फिर आप बोन्स के साथ भी ये रेसिपी बना सकते हैं, मतलब जो नॉर्मल chicken होता है उससे भी आप ये डिश बना सकते हैं। बीच में एक से दो बार इसको खोल कर हमें चला लेना है, यानी कि ऊपर नीचे कर लेना है और इसको ढककर जो टोटल हमें कुकिंग करनी है 12 से 15 मिनट के लिए करनी है। लो फ्लेम पर chicken को पकते हुए 12 से 15 मिनट हो चुके हैं। अब हमें इसकी लिड खोलनी है और हाई फ्लेम करके इसमें जितना भी ये एक्स्ट्रा पानी दिखाई दे रहा है उसको ड्राई कर लेना है। मैंने chicken को पकाते टाइम इसमें बिल्कुल भी पानी ऐड नहीं किया था, दही और chicken ने अपना पानी छोड़ दिया और काफ़ी पानी छोड़ दिया, आप देख सकते हैं। अब हाई फ्लेम करके ये सारा पानी ड्राई कर लेंगे।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हाई फ्लेम पर मैंने सब पानी ड्राई कर लिया। इस तरह से पानी को ड्राई करिएगा कि ये जो ग्रेवी दिख रही है ये जले नहीं। इस ग्रेवी को हमें संभाल कर रखना है, इसका इस्तेमाल हम बाद में करेंगे। अभी हम क्या करेंगे, chicken के पीसेस यहाँ से निकाल लेंगे। तो सारे ही chicken के पीसेस हम बाहर निकाल लेते हैं एक बोल या फिर एक प्लेट में। और ये जो ग्रेवी है इसको हम अभी एक साइड में कर लेते हैं। और अब इस पैन में डाल देंगे हम बटर, तकरीबन एक से दो टेबल स्पून हम इसमें बटर डाल देंगे। अब हमने जो काजू और हरी मिर्च का पेस्ट बचा लिया था वो हम इसमें डाल देंगे। थोड़ा सा पानी भी डाल देंगे और इसको एक से डेढ़ मिनट के लिए भून लेंगे। और अब हम इसमें डाल देंगे fresh cream. तो मैं अमूल की fresh cream का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप किसी भी fresh cream जो भी आसानी से आपके पास अवेलेबल है उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आधा टीस्पून डाल देंगे काली मिर्च का पाउडर और आधा टीस्पून चाट मसाले का पाउडर इसमें डाल देंगे। और सिंपली इसको जब तक पका लेंगे जब तक ये जो क्रीम है इसमें एक उबाल नहीं आ जाती है। तो ये देखिए इस तरह से क्रीम में उबाल आ गई है। इसको रख देते हैं एक साइड में। इस दरमियान हमें क्या करना है, chicken को थोड़ा सा ग्रिल कर लेना है। तो या तो आप माइक्रो ओवन में इसको ग्रिल कर लें या फिर गैस स्टोव पर इस तरह की जाली के अंदर आप इसको ग्रिल कर सकते हैं। इससे एक बहुत अच्छा स्मोकी फ्लेवर आता है और बिल्कुल टिक्का वाला टेस्ट आता है, जैसे कि मार्केट में टिक्का मिलता है। Chicken के पीसेस बहुत अच्छे से ग्रिल हो गए हैं, बहुत अच्छा सा एक स्मोकी फ्लेवर भी इनमें आ गया है। तो रख देते हैं इसको अभी एक साइड में और इधर आ जाते हैं हम अपनी ग्रेवी की तरफ। ग्रेवी मुझे थोड़ी सी गाढ़ी लग रही है तो मैंने वन थर्ड कप यानी कि 80 से 90 एम एल के करीब इसमें दूध ऐड किया है। और दूध नहीं तो आप पानी भी ऐड कर सकते हैं। और इसको फिर से पका लेंगे जब तक इसमें एक उबाल नहीं आ जाती है। तो इस तरह से ये हमारी ग्रेवी तैयार हो गई है। गैस की फ्लेम को हम बंद कर देंगे और चलिए अब कर लेते हैं असेंबलिंग। सर्विंग बोल ले लेंगे और इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे अपनी तैयार करी हुई ग्रेवी। आप देख सकते हैं कितनी इस सिल्की, स्मूथ और क्रीमी ग्रेवी है हमारी। और अब हम डाल देंगे इसमें अपने टिक्का के पीसेस। तो हमें इसमें सारे ही अपने टिक्का के पीसेस डाल देने हैं और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। आप चाहें तो पैन के अंदर डायरेक्टली ये chicken के पीसेस डालकर वहीं पर इसको मिक्स कर लें, बाद में सर्व कर लें। और अब हमें डालना है इसके अंदर बटर। तो तकरीबन डेढ़ से दो टेबल स्पून ये मेल्टेड बटर है, सॉल्टेड मेल्टेड बटर, ये हम इसमें डाल देंगे। जो होटल्स होते हैं वहाँ पर इसको इसी तरह से सर्व किया जाता है। तो अगर आपको बिल्कुल होटल वाला टेस्ट चाहिए, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल ये रेसिपी चाहिए है, तो ऊपर से इसमें बटर थोड़ा सा ज़रूर डालिएगा, बहुत अच्छा टेस्ट देता है। और इस तरह से हमारा chicken tikka with silky smooth gravy बनकर तैयार है। बहुत ही ज़बरदस्त ये बनकर तैयार होता है।
और इस तरह की डिश आपने बहुत ही रेयरली घर में बनाई होगी। आप इसको एक बार बनाएं, आपको बेहद पसंद आएगा। रेस्टोरेंट वगैरह में तो ये इतना पॉपुलर डिश है कि मेन कोर्स में जो सबसे टॉप पर डिशेस होती हैं उसमें ये नंबर एक पर होता है। तो आप भी इस रेसिपी को अपने आप से ख़ुद से घर पर बनाएं, आपको आपके घर वालों को सभी को बेहद पसंद आएगी और दोबारा से बार बार डिमांड ज़रूर आने वाली है कि आप इस डिश को फिर से बनाएं। रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।